हम सब लोग घर की बहुत साफ सफाई रखते हैं घर को साफ रखने की कोशिश करते हैं ताकि हमारे जीवन में भी उसी तरह से उर्जा का परवा हो जिस प्रकार से हमारा घर साफ है क्या आप जानते हैं कि सधारन सा दिखने वाला जाडू कितना important हो सकता है हमारे जीवन में मा लक्षमी के साथ इसका सीधा connection है मा लक्षमी की आशीश अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर जाडू की जो जो बाते आज में बताने वाली हूँ उन्हें ध्यान से सुने ताकि आपसे कोई भी गलती ना हो और मा लक्षमी आपसे कभी भी रुष्ट ना हो देखे वास्तू दोश का कारण भी यह जाडू हो सकता है बहुत सारी चीजें इस जाडू के साथ जुड़ी हुई है तो आज इस वीडियो में इसकी पूरी जानकारी लेते हैं वास्तू के रुसार जाडू का क्या रोल है और इसके साथ साथ क्या धार्मिक मानेताय जुड़ी है हमारे बड़े बुड़े लोग जब यह बात कहते थे कि घर पर जाडू का अपमान ना करें घर पर जाडू को कभी भी पैर ना लगाएं तो हम शायद इस बात को समझते नहीं थे प्रन्तू इसके साथ आर्थिक हानी होती है यह माना जाता है कि अगर जाडू को किसी भी तरह से पैर लग जाए तो इससे आर्थिक हानी होने की संभावने बढ़ जाती है जाडू को मालक्ष्मी का ही रूप माना जाता है क्योंकि जिस प्रकार से मालक्ष्मी जब हमारे घर में आती है तो घरीबी रूपी दृद्रता को हमारे घर से निकाल देती है उसी प्रकार से जाडू जो है वो हमारे जीवन से सारी negative energy को निकालता है वो हमारे घर में जब भी जाडू लगता है तो negative energy घर से निकलती है कुड़ा करकट निकलता है और घर में सकरात्मकूर्जा का प्रवा होता है तो इसलिए जाडू की importance भढ़ जाती है अगर हम वैदिक मानताओं की बात करें तो मा शीतला जिने शीतला माता बोला जाता है अगर उनकी कभी पिक्चर देखी जाए अगर उनकी कभी तस्वीर देखें तो उनके हाथ में जाडू होता है तो इसलिए इसकी वैदिक मानिताएं धार्मिक मानिताएं भी बहुत जादा है क्योंकि हमारी एक दीवी की रूप में जाडू जो है वो एक अस्तर की रूप में है अस्तर इसलिए क्योंकि वो हमारे घर से दृद्धरता को दूर करती है तो ये एक बहुत ही बड़ी वैदिक माननता है कि जाडू जो है उसे पवित्र माना जाता है इसलिए जाडू को कभी भी पैर नहीं लगाने चाहिए जाडू के उपर से कभी भी लांगना नहीं चाहिए जाडू के उपर से कभी भी कूदना नहीं चाहिए ऐसा करने से आप ल जाडू को लेकर वताई गई हैं इसके लिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें वन बाई वन में आपको सारी यहां पर बाते बताऊंगे कि जाडू को किस प्रकार से आपको घर पर कहां पर रखना चाहिए जाडू को घर की साउथ साउथ वेस्ट डारेक्शन में लग सकते तो घर में आप किसी भी जगह पर जाडू को रखें पर असे चुपा कर रखें वो सामने दिखाई ना दे किसी की भी नजर उस पर ना पड़े इस प्रकार से आप उसे चुपा कर रखें डाइनिंग हॉल में जाडू रखने से स्वास्ते की दिक्ते आती हैं बिमारी आती है घर में इसलिए आप अपनी डाइनिंग हॉल में कभी भी जाडू ना रखें चाहे वो चुपा हुआ ही हो प्रंतु डाइनिंग हॉल में जाडू नहीं रखना चाहिए आप लोगों को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि बेडरूम में भी जाडू नहीं रखना चाहिए इस चीज़ का खास ध्यान रखें नहीं तो आपकी दमपते जीवन की दिक्तें जो हैं वो कभी दूर नहीं होंगी जाड़ो को कभी भी जलाना नहीं चाहिए इस बात का खास ध्यान रखें कई बार ऐसा होता है कि पुरानी जाड़ो होती है और हम उसे जब कुड़ा करकट जलाते हैं तो उसे उसके बीच में जला देते हैं तो ये सबसे गलत तरीका है इससे मालक्ष्मी जो है वो रुष्ट हो जाती है आप लोगों को मालक्ष्मी की नाराज़गी सहनी पड़ती है और आपके घर में आर्थिक समस्याएं पैदा होनी शुरू हो जाती है तो इस बात का खास ध्यान रखें और इस बात का भी ध्यान रखें कि घर की चट पर कभी भी जाडू नहीं रखनी चाहिए घर के बाहर या चट पर जाडू रखने से चोरी का डरवना रहता है तो घर के बाहर अगर आप जाडू रखते हैं चुपा कर रखें किसी स्टोर में जाडू को रख सकते हैं साउट साउट वेस्ट में जाडू को रख सकते हैं और जहां भी इसे रखें चुपा कर रखें ऐसा करने से किसी भी प्रकार का आपको भै नहीं रहेगा आपके घर से भै की समस्याई दूर होंगी जितना जाड़ो छुपा रहेगा उतना ही आप लोगों के घर में डर की भावना जो है वो बिल्कुल खतम हो जाएगी जैसे किसी बच्चे को डर लगा रहता है किसी चीज का हमेशा भै बना रहता है घर में हर व्यक्ती इस प्रकार से सोचता है कि छोटी-छोटी चीजों की टेंशन उने होने लगती है तो ऐसे में जाड़ो को बिल्कुल छुपा कर रखे तो ये कुछ बाते हैं जाड़ो को लेकर आपको ध्यान में रखने चाहिए और इसके आगे मैं आपको अब बताऊंगी कि जाड़ो को खरीदने की क्याविदी है जाड़ो को कब खरीदना चाहिए जाड़ो को हमेशा कृष्ण पक्ष में खरीदना चाहिए इसलिए इस बात का खास ध्यान रखें कई बार ऐसा होता है कि हमारे घर के आसपास गाए आती है और हम उसको जाडू से भगाने की कोशिश करते है या किसी भी जानवर को हम जाडू से भगाने की कोशिश करते है तो ये बहुत गलत है हमारी मानिता है, हिंदु धरम में ये मानिता है कि 33 कोटी देवी देवताओं का वास गाए में होता है तो ऐसे में आप लोगों को गाए को बिलकुल भी जाडू से भगाना नहीं चाहिए ये गलत है, ऐसा करने से मालक्ष्मी का अपार गुसा आपको सहना पड़ेगा क्रोध आपको सहना पड़ेगा, ऐसे में मालक्ष्मी रुष्ट हो जाती है और आपके घर में कभी भी वो नहीं आती तो इन चीजों का भी ध्यान रखे, कभी भी किसी भी जानवर को चाहे वो गाय हो चाहे वो कुत्ता हो उसे जाडू से ना भगाएं अब बात करते हैं आगे कि जाडू को लगाने के पीछे का क्या रहस्य है जाडू को कब लगाना चाहिए कि समय लगाना चाहिए घर में जाडू को हमेशा सूरे उदय के बाद लगाना चाहिए और सूरे अस आप लगा सकते हैं प्रंतु सूर्य अस्त के बाद जाडू नहीं लगाना चाहिए ऐसा करने से भी मालक्षमी रुष्ट हो जाती है वैसे तो साफ सफाई करना अच्छा ही होता है लेकिन वास्तु शास्त्र में इसके पीछे कुछ समय दिया गया है जब हमें सफाई करनी चाह घर में जाडू लगाने के लिए दिन के पहले चार पहर को उचित समय माना गया है जबके रात के चार पहर को इस काम के लिए बहुत ही अनुचित समय माना गया है तो इसलिए रात के चार पहरों में जाडू लगाने से घर में दरिदर्ता अपने पैर पसारती है और धन की देवी मालक्षमी रुष्ट हो जाती हैं जिससे घर में धन की आवकपर परभाव पड़ता है अगर आप बहुत दिनों के बाद घर में शाम के समय आ रहे हैं आप कहीं बाहर गए हुए हैं और आपको पीछे से बंद घर या बंद धूल मिट्टी को आपने ठीक करना है और आ के ही कुडा करकट जहां आप फेंकते हैं कुड़े दान में उसी में ही आप फेंके और उसके बाद अगले दिन आप उसे घर के बाहर सूरे उदय के समय के बाद फेंक सकते हैं प्रन्तों आपको घर में जाडू जो है वो शाम के समय बहुत कम किसी एमरजनसी में ही लगाना चाहिए से रोजाना की आदत नहीं बनाना चाहिए ऐसा करने से बहुत सारी दिक्तें आपके घर में आती हैं आर्थिक तोर पर भी मांसिक तोर पर भी और इमोशनली भी तो जाडू का जीवन में बहुत बड़ा महतु है हम चोटी चोटी चीजों को कई बार अंजाने में ही अंदेखा कर देते हैं तो ये जीवन में कई दिक्तों का सामना इस वज़े से हमें करना पड़ता है तो इन चीजों का ध्यान का इस्तेमाल चाहिए तो जाडू का जीवन में बहुत बड़ा महतु है हम चोटी चोटी चीजों को कई बार अंजाने में ही अंदेखा कर देते तो ये जीवन में कई दिक्तों का सामना इस वज़े से हमें करना पड़ता है तो इन चीजों का ध्यान अगर हम रखते हैं तो मुश्किलें जो हैं हमारे जीवन से चली जाती है मुश्किलें कम हो जाती है और जीवन बहुत आराम से चलने लगता है तो इन चोटे चोटे उपायों को इन चोटे चोटे तरीकों को आप भी अपनाए अपने घर में और इसे देखते हुए जाडू का इस्तिमाल ठीक धंग से करें आज के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेर जरूर करें ताकि बाकी ग्रहनियां भी इसे देख सकें और उसी प्रकार से जाडू का इस्तिमाल कर सकें आप लोगों का वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद